पहली फोटो में दिख रहा इंसान सोबन है। सब्जी बेचते हैं, असम के तिनसुकिया जिले में रहते हैं। जब ये तीस वर्ष के थे तब कचरे के डिब्बे में इन्हें एक बच्ची रोती हुई मिली थी। दूसरे फोटो दिख रही प्यारी सी लड़की वही बच्ची है। कचरे में पड़ी उस मासूम को जब सोबन घर लाए तब उनकी शादी नहीं हुई थी। सोबन ने तय किया कि वे उस मासूम को पालेंगे, पढ़ाएंगे, अपनी शादी नहीं करेंगे और इस तरह उन्होंने उस बिटिया का नाम रखा ज्योति। सोबन सब्जी बेचते, दिनरात मेहनत करते और बिटिया रानी मन लगाकर पढ़ती रहती। वहीं ज्योति 25 साल की हो गई है। 2013 में ज्योति ने कंप्यूटर साइंस से ग्रेजुएशन किया और 2014 में असम पब्लिक सर्विस में सेलेक्ट हुई। आज ज्योति असम में इनकम टैक्स असिस्टेंट कमिश्नर के पद पर कार्यरत है। आज जब सोबन से पूछेंगे कि क्या आपको उस वक्त लगता था कि जिस बच्ची को आप पालपोष रहे हैं, पढ़ा लिखा रहे हैं, वो इतनी कामयाब भी होगी? तब वो कहते हैं, मुझे बस इतना पता है कि मुझे कोयले की खान से एक हीरा मिला था। जात, पात, धर्म, द्वेष, हिंसा, क्रूरता, घमंड, अहंकार से ऊपर उठकर जीने वाले सोबन, जीवन को जीने का रास्ता दिखाते सोबन, यही लोग असली हीरो हैं।